नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। और आज मैं आपको designer side slit kurti बनाना सिखाऊंगी। और इसके लिए ये मैंने फैब्रिक लिया है, ये टू पॉइंट फाइव मीटर है और अगर आपका साइज़ ज़्यादा है तो आप इसके लिए थ्री मीटर लें। तो ये मैं आपको इसका मेज़रमेंट बता देती हूँ। इसमें जो लेंथ है वो है फोर्टी सेवन, चेस्ट है थर्टी टू और इसकी वेस्ट है ट्वेंटी फाइव और जो इसके शोल्डर है वो है फोर्टीन इंच के। तो ये इसका मेज़रमेंट है। और इसके साथ ही मैं आपको दूसरा मेज़रमेंट बताती हूँ। ये जितनी हम कलियाँ काटेंगे उसका ये मेज़रमेंट है। ट्वेंटी फाइव हमारी कमर है, तो जितनी भी हमारी कमर है और जितनी हमें कलियाँ निकालनी है, इसमें से हमें आठ कलियाँ निकालनी है, ठीक है। तो हमें पच्चीस को आठ से डिवाइड करना है, जितनी हमारी कमर है उससे हमें डिवाइड करना है जितनी हमें कलियाँ निकालनी है। तो आएगा यहाँ पर थ्री पॉइंट वन और थ्री पॉइंट वन में हम वन प्लस करेंगे क्योंकि हाफ हाफ हमारा दोनों साइड सिलाई में जाएगा जब हम अपनी कलियाँ जोड़ेंगे, तो इसलिए हमें इसमें वन प्लस करके तब लेना है। तो जो कलियों की चौड़ाई हम काटेंगे वो हम काटेंगे फोर पॉइंट वन पर। तो इस तरह से हमें कलियों का मेज़रमेंट लेना है। आपका साइज़ कुछ भी हो, आपको इसी तरह से अपना मेज़रमेंट लेना है। तो ये इस तरह की जो कुर्ती है वो मैंने आपको पहले बनानी सिखाई है, पर उसमें जो पैटर्न था, उसमें जो डिज़ाइन था, फ्लावर पैटर्न था, तो उसमें निशान अच्छे से दिख नहीं रहे थे। तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है क्योंकि मेरे पास काफ़ी रिक्वेस्ट आई थी, लोगों को समझने में दिक्कत हो रही थी, तो इसलिए मैंने ये नई वीडियो बनाई है। तो ये देखिए हमारी कुर्ती कुछ इस तरह से दिखाई देगी बनने के बाद। ये बहुत ही खूबसूरत आपकी बन करके तैयार होती है। तो आइए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। ये मैंने फैब्रिक रखा हुआ है और ये मैंने टू फोल्ड करके रखा हुआ है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और सामने बेल बटन के ऑप्शन पे क्लिक ज़रूर करें ताकि मेरे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों। लाइक करने कोई पैसे नहीं मिलते हैं, केवल मुझे इंस्पिरेशन मिलती है ताकि मैं आपके लिए और अच्छी वीडियो बनाती रहूं। तो ये मैंने टू फोल्ड करके इस तरह से कपड़ा रखा हुआ है और यहाँ पर नीचे की साइड मैंने इसमें निशान लगाया हुआ है क्योंकि नीचे से हमारा कपड़ा थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा होता है तो उसे हमें बराबर कर लेना है और फिर हम इसमें लेंथ का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर डेढ़ इंच मैंने लिया है, वन पॉइंट फाइव इंच पर हम यहाँ पर निशान लगा देंगे। डेढ़ इंच हम एक्स्ट्रा लेते हैं क्योंकि वन इंच हमारा नीचे जाएगा फोल्ड करने के लिए और हाफ इंच हमारा ऊपर सिलाई में जाएगा, तो इसलिए हम इसमें डेढ़ इंच प्लस कर देंगे। और इसके बाद हम यहाँ से फिफ्टीन इंच छोड़ करके अपनी लंबाई नापेंगे। हमारे हमें फिफ्टीन इंच इसलिए छोड़ना है क्योंकि टॉप पार्ट हम फिफ्टीन इंच का बनाएंगे, तो फिफ्टीन इंच छोड़ करके आपको अपनी लेंथ का यहाँ पर निशान लगा लेना है।
तो ये मैंने निशान लगा लिया है। यहाँ से हमें कपड़ा अपना टू फोल्ड कर देना है, तो ये हमारा फोर फोल्ड कपड़ा हो जाएगा। इसी तरह से हमें इसमें कपड़ा रखना होता है। ये हमें फोर फोल्ड करके कपड़ा रख देना है और इसके बाद हम कलियों की cutting करेंगे। तो ये मैंने कपड़ा इस तरह से रख दिया है। एक बार और मैं आपको कलियों का यहाँ पर मेज़रमेंट बता देती हूँ हमें किस तरह से लेना है। पच्चीस हमारी यहाँ पर कमर है, आपकी जितनी भी कमर है और जितनी आपको इसमें कलियाँ काटनी है। मान लीजिए हमें सोलह काटनी है या आठ काटनी है या दस काटनी है, तो हमें उसी से डिवाइड करना है अपनी कमर को। तो हमारी कमर यहाँ पे पच्चीस है, तो इसे हम डिवाइड करेंगे, ठीक है, और आठ से, और उसके बाद जो आएगा उसमें हमें वन प्लस करना है। तो ये मैंने आपको पहले ही बताया था। अब इसमें मैं आपको निशान लगा के दिखाती हूँ। ये जो हमारा कपड़ा है, ये जो चौड़ाई है, ये कपड़े का अरज है और ये हर कपड़े का अलग-अलग होता है। और यहाँ से हमें चौड़ाई लेनी है अपनी कली की जो हमने अभी निकाली है, और दूसरी साइड से भी हमें इसी तरह से ले लेना है। फोर पॉइंट वन पर हमें निशान लगाना है। दोनों साइड कॉर्नर की साइड हमें इसी तरह से निशान लगा लेना है नाप करके, और इसके बाद इसे हम मिला देंगे। सीधा इसे हमें मिला देना है। ये बहुत ही सिंपल तरीका है कलियां काटने का और इसमें घेर भी बहुत अच्छा आता है और कम कपड़े में आप इसे बना सकते हो। तो ये मैंने इस तरह से निशान लगा लिए हैं। और ए, मेरे पास काफ़ी क्वेश्चन आए थे जब मैंने इससे पहले वीडियो बनाई थी, तो मुझसे पूछा गया था कि ये जो चौड़ाई है ये हमें कितनी लेनी है यहाँ से, कि मैंने नहीं बताई है इसका मेज़रमेंट। तो मैं आपको बता दूं कि केवल हमें ये दो ही चौड़ाई लेनी है, ये चौड़ाई हमें नापनी नहीं है क्योंकि ये कपड़े का अरज है और सब कपड़ों का अलग होता है। और जितनी भी आपकी चौड़ाई आए आपको पूरी चौड़ाई लेनी है, इसका कोई मेज़रमेंट नहीं है। आपको केवल कली के जो हमने अभी मेज़र किया है और जो आएगा केवल ये दोनों ही हमें नाप करके निशान लगा देना है। बाकी ये जितनी भी चौड़ाई हम आएगी दोनों साइड से वो पूरी चौड़ाई हमें लेनी है, ठीक है। इस तरह से हम इसकी cutting करेंगे। अब इसमें हम सीधा कट कर देंगे। इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाई थी उसमें ही बहुत अच्छे से समझाया है, पर उसमें जो आ, उसमें पैटर्न बने हुए थे, जो फ्लावर बने हुए थे, उसमें निशान अच्छे से दिखे नहीं थे। तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है क्योंकि मेरे पास काफ़ी क्वेश्चंस आए थे कि हमें ठीक से समझ नहीं आ रहा है। तो अब इसके बाद हम साइड से ये कपड़ा कट कर देंगे। दोनों साइड से हम इसी तरह से कट कर देंगे।
इस कपड़े में निशान बहुत अच्छे से दिख रहे हैं, तो मैं, मैं कोशिश करूँगी आपको बहुत अच्छे से समझाने की, ताकि आप अब आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। इधर से भी हम इसी तरह से कट कर देंगे और ये हमारी cutting हो गई है। अब यहाँ से हमें इस तरह से इसे फोल्ड करना है और फिर हम नीचे का जो कपड़ा है इसे बराबर कर लेंगे कट करके। ऊपर की साइड से भी हल्का सा यहाँ पर होगा, इसे भी आप कट कर दें। अब ये कुछ इस तरह से हमारे कपड़े की शेप आ जाएगी, बिल्कुल बराबर हो जाएगा। ये नीचे की साइड से हल्का सा अगर बाहर हो तो इसे आप कट कर लें। अब ये हमारी चार कलियाँ ये हो गई है। अब चार कलियाँ हमारी इस साइड है, तो इसे भी हम इसी तरह से कट कर लेंगे। ये मैंने यहाँ पर टू पॉइंट फाइव मीटर कपड़ा लिया है। इस साइज़ अगर आपका यही साइज़ है तो आप इतना ही लें, अगर इससे ज़्यादा साइज़ है तो आप ज़्यादा कपड़ा लें। आप इसके लिए तीन मीटर से कम ना लें। तो ये इधर की साइड भी हमारा इसी तरह से cutting हो गई है और ये हमारी चार कलियाँ यहाँ पर हो गई, चार हमारी ये हो गई है। तो ये आठ कलियाँ हमारी निकल गई है। चार हमारी आगे लगेंगी और चार हमारी बैक साइड में लगेंगी। तो ये कलियाँ हमारी कट हो गई है। अब इसके बाद इन्हें मैं लगाने का आपको तरीका बताती हूँ। मेरे पास क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इसलिए भी आए थे कि उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि हम किस तरह से ये कपड़ा रखें। और ये देखिए, यहाँ से हमारी सीधी साइड है, ये हमारी तिरछी साइड है और ये भी हमारी सीधी साइड है, ये सीधी साइड है हमारी दोनों, और दूसरी साइड ये हमारी तिरछी साइड है और जहाँ पे मैं निशान लगा रही हूँ वो हमारी सीधी साइड है। तो ये इस तरह से आपको कपड़ा रखना है। वैसे आप किसी भी तरह से ये जोड़ सकते हो, मैं आपको दोनों तरीके से बताऊंगी। दोनों हमारी सीधी साइड है और ये भी हमारी सीधी साइड है। और इसे आप इस तरह से रख कर के इसमें सिलाई कर दें, बिल्कुल सिंपल तरीका है ये, तो भी बिल्कुल परफेक्ट आएगा। और मान लीजिए आप इसे उल्टा पुल्टा कैसे भी करके सिल सकते हो तो भी आपका ये बिल्कुल सही आएगा। आप किसी को भी किसी के साथ भी कली को जोड़ सकते हो। मैं आपको इसमें दिखाऊंगी कि हम किस तरह से अगर दूसरी तरीके से रखेंगे तो कैसे जोड़ेंगे। यहाँ पर तो हमने इस तरह से रखा है, मान लीजिए आप इसे चेंज करके दूसरी साइड रखें, ये ऐसे। अब बीच में हमारी तिरछी वाली साइड आ जाएगी और कोने में हमारी सीधी वाली साइड आ जाएगी। ये देखिए इस तरह से। अगर आप इस तरह से भी जोड़ेंगे तो भी हमारी कलियां ठीक ही जुड़ेंगी, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी और कोई भी चेंजेस नहीं होंगे।
अब यहाँ पर हम इसमें टॉप पार्ट की cutting करेंगे। ये मैंने फोर फोल्ड करके कपड़ा रखा हुआ है, ये देखिए आप, ये मैंने फोर फोल्ड किया हुआ है कपड़ा, टू फोल्ड ये रहा और टू फोल्ड ये रहा, ये इस तरह से। और इसके बाद हम लेंथ का यहाँ पर निशान लगाएंगे। ये जो नीचे मैंने निशान लगाया ये मैंने बराबर करने के लिए कपड़ा लिया है और ये एक्स्ट्रा है नीचे का जो हम बाद में कट कर देंगे। लेंथ हमारे टॉप पार्ट की फिफ्टीन इंच है, तो हम यहाँ पर सिक्सटीन इंच पर ये निशान लगाएंगे। वन इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है, हाफ इंच ऊपर जाएगा सिलाई में और हाफ इंच नीचे जाएगा सिलाई में। तो सिक्सटीन इंच पर ये मैं निशान यहाँ पर लगा दूँगी। तो इसे हम सीधा मिला देंगे और यहाँ से हम यहाँ पे फिफ्टीन पॉइंट फाइव पर ये निशान लगाएंगे। हाफ इंच हमारा नीचे फोल्ड करने का है तो हाफ इंच पर हम यहाँ पे निशान लगा देंगे। सीधा इसे मिला देंगे, ये हमारा नीचे हाफ इंच पर हो जाएगा। यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे। शोल्डर हम लेंगे यहाँ पर सेवन इंच, आर्म होल भी हम यहाँ पर सेवन ही लेंगे क्योंकि हम इसमें जो नेक है वो छोटा बनाएंगे, इसलिए हम यहाँ पर सेवन सेवन ही लेंगे और इसे हम नीचे तक मिला देंगे। बोट नेक मैं इसमें बनाऊंगी, इस वजह से मैंने यहाँ पर दोनों साइड सेवन लिया है। और अगर आप इसमें लॉन्ग बनाना चाहते हो, डीप बनाना चाहते हो नेक, तो आप इसमें कम ले शोल्डर। तो सेवन इंच पर मैंने यहाँ पर निशान लगा दिए, हमारा कमर का निशान है फिटिंग का। अब हम यहाँ पर चेस्ट का निशान लगाएंगे। हमारी जितनी चेस्ट है उसका हमें फोर्थ भाग लगाना है और यहाँ पर नीचे से भी नाप कर हम इसी तरह से लगा लेंगे क्योंकि हम इसमें डार्ट डालेंगे। और टू इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है ये सिलाई के लिए यहाँ पर, और ये टू इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है यहाँ पर सिलाई के लिए। तो ये इस तरह से हमें सिंपल तरीके से निशान लगा लें हैं। हाफ इंच हम अंदर की साइड लेंगे और इसे यहाँ पर निशान लगा देंगे सीधा और इसे हम मिला देंगे। अब यहाँ पर इसमें हम शेप दे देंगे इस तरह से, गोलाई में हम इसमें शेप दे देंगे। ये हमारे फ्रंट आर्म होल की गोलाई हो जाएगी। और इसके बाद हाफ इंच हम यहाँ पर निशान लगाएंगे और ये जो हमारा पीछे का आर्म होल है उसकी हम शेप दे देंगे। ये दोनों हमारे निशान इस तरह से लग गए हैं। हाफ इंच हम यहाँ से डाउन कर देंगे अपने शोल्डर और इसे हम सीधा मिला देंगे। तो ये हमने इस तरह से निशान लगा लिए हैं, बहुत ही सिंपल निशान है, ये मैंने नीचे तक मिला दिया है। अब इसके बाद हम यहाँ पर डार्ट के निशान लगाएंगे। ये मैं आपको बता दूंगी कि किस तरह से लगाते हैं। ये देखिए, जितना हमारी चेस्ट है उसके अकॉर्डिंग हमें निशान लगाना होता है। अगर आपकी चेस्ट बत्तीस से कम है तो ये निशान आपको साढ़े नौ पर लगाना है, बत्तीस से चालीस तक है तो साढ़े दस पर लगाना है और चालीस से ऊपर है तो साढ़े ग्यारह पर लगाना है। तो यहाँ पर मैंने ये साढ़े दस पर निशान लगाया है। और ये जो चौड़ाई है ये हम किस तरह से लेते हैं, जितनी भी आपकी चेस्ट है उसे आपको दस से डिवाइड करना है। आपकी जितनी भी चेस्ट है उसे आपको दस से डिवाइड करने के बाद जो आएगा उतना यहाँ पर निशान आपको लगा देना है। तो यहाँ पर थ्री पॉइंट टू के समथिंग आएगा, तो हम यहाँ पर निशान लगा देंगे। हमारी चेस्ट यहाँ पर जितनी भी है उसे हमें टेन से डिवाइड करना है और तभी निशान लगाना है। डार्ट का निशान हम इसी तरह से लगाते हैं और नीचे भी हम इसी तरह से इसे मिला देंगे और इसे सीधा मिला देंगे। जैसे हम ब्लाउज़ में निशान लगाते हैं बिल्कुल इसी तरह है, पर जो स्टैंडर्ड मेज़रमेंट होता है वो पौने चार का होता है, पर अगर आप नाप करके निशान लगाओ तो वो बिल्कुल परफेक्ट आएगा। तो मैं हमेशा इसी तरह से निशान लगाती हूँ। यहाँ पर हाफ हाफ इंच हम यहाँ पर निशान लगा देंगे और ये डार्ट का निशान हमारा हो जाएगा। आप जब भी निशान लगाए इसी तरह से मेज़र करके लगाए तो आपकी फिटिंग परफेक्ट होगी। ये दोनों साइड इस तरह से मैंने निशान लगा दिए हैं। अब ये प्रॉपर हमारे निशान लग गए हैं। अब यहाँ पर हम नेक का निशान लगाएंगे। चार इंच पर मैंने ये लिया है चौड़ाई और चार इंच की ही मैं इसमें लंबाई लूँगी। फोर फोर इंच पर मैंने दोनों निशान लगा दिए हैं। इसे हम इस तरह से निशान लगाएंगे और मिला देंगे ऊपर तक। अब यहाँ से भी हम इसे मिला देंगे। अब यहाँ से ये हमारा निशान लग गए हैं। अब इसमें हम शेप दे देंगे इस तरह से। तो ये हमारे इस तरह से पूरे निशान लग गए हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से निशान है हमारे। मैं इसी तरह से हमेशा आपको निशान लगाने बताती हूँ। ये एक्स्ट्रा कपड़ा जो नीचे लिया था हमने उसे हम कट कर लेंगे। अब निशान के ऊपर ऊपर हमें cutting कर लेनी है। बाहर का जो आर्म होल है उसे ही हमें कट करना होता है पहले, और इस तरह से हम इसे एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। सेंटर कट हम इसमें दे देंगे दोनों साइड, और यहाँ पर भी हम कट दे देंगे ताकि हमें डार्ट के निशान जो हम पीछे की साइड लगाएंगे वहाँ लगाने में कोई दिक्कत ना हो। इस तरह से हम यहाँ पर भी निशान लगा लेंगे और दोनों पल्लों में दो दो डार्ट के निशान हम लगा देंगे। और चाहे अगर आप डार्ट के निशान नहीं लगाना चाहते हो तो आप सिंपल भी इसे ऐसे ही कट कर सकते हो, जैसे हम सिंपल सूट सिलते हैं इस तरह से। ज़रूरी नहीं है आपको डार्ट का निशान लगाना। तो ये मैंने नेक भी कट कर लिया है और ये कुछ इस तरह से हम दोनों साइड ऐसे ही निशान लगा देंगे।
दूसरी साइड भी हम इसी तरह से लगा देंगे और दोनों पल्लों में हमें ऐसे ही निशान लगा देने हैं। अब इसमें हम जो हमारा फ्रंट आर्म होल का निशान था उसे हम कट कर देंगे। बैक साइड का मैंने इसमें से पल्ला अलग कर दिया है। तो ये हमारी जो टॉप पार्ट है उसकी cutting हो गई है। अब इसे हम सिलेंगे। जो हमारे डाट के निशान थे सबसे पहले हम इसे सिलेंगे। अगर आप चाहते हो सिंपल ऐसे ही बनाना, डाट के निशान नहीं लगाना चाहते हो तो आप सिंपल भी इसे बना सकते हो। डाट अगर हम इस तरह से लगाते हैं उसमें शेप बहुत अच्छी आती है, फिनिशिंग अच्छी आती है, फिटिंग अच्छी आती है हमारी, तो केवल इसलिए लगाए जाते हैं, बाकी आपकी इच्छा है। दूसरी साइड भी हम इसी तरह से कर देंगे और दोनों पल्लों में हम डाट के निशान ऐसे ही सिलाई कर देंगे। तो ये मैंने दोनों साइड इसी तरह से सिलाई कर ली है। ये इस साइड भी मैंने कर ली है सिलाई। अब हम इसमें नेक अपना तैयार कर लेंगे। ये हमें ओरेप पट्टी के साथ बना करके तैयार करना है। ओरेप पट्टी कैसे काटी जाती है, इससे गला कैसे बनाया जाता है, इस पर मैंने वीडियो बनाई है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो ये मैंने गला इसका तैयार कर लिया है। ये बहुत ही आसान है इस तरह से बनाना। अब ये दोनों साइड मैंने तैयार कर लिया है। अब इसके हम इसे हम आपस में जोड़ देंगे। ये हमारी दोनों सीधी साइड एक दूसरे के ऊपर रख करके अब इसे हम जोड़ देंगे। हमारे कंधे हम इसे ऐसे रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। अगर आप इंस्टाग्राम पे हो तो प्लीज़ मेरे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करें, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। वहाँ पर मैं नए नए डिज़ाइन के वहाँ पर फ़ोटोज़ हमेशा अपलोड करती रहती हूँ। जो मैंने वीडियो बनाई है वो भी, और जिसकी वीडियो नहीं है वो भी, सबकी फ़ोटोज़ मैं इसमें अपलोड करती रहती हूँ। आपके कोई क्वेश्चन हो तो आप वो वहाँ पर मुझे पूछ सकते हो। अब ये हम मैंने इसमें फिटिंग के निशान लगा दिए हैं। अब इसके बाद ये जो हमारे फिटिंग के निशान हैं, ये देखिए, ये फिटिंग के निशान आपको एक दूसरे से इस तरह से मिला करके आपको ध्यान रखना है, एक दूसरे से मिलने चाहिए। ये ऐसे आपको कपड़ा पकड़ना है और इसे टू फोल्ड ऐसे कर देना है। ये ऐसे हमने इसे फोल्ड कर दिया। अब इसे हम दोबारा फोल्ड करेंगे इस तरह से, और अब यहाँ पर हम इसमें हल्का सा कट डाल देंगे इस तरह से। यहाँ पर हम जो अपनी स्लिट डालेंगे उसके निशान है ये।
तो ये हमने इस तरह से कट डाल दिया है। मैं आपको निशान इसमें लगा करके दिखा देती हूँ। ये हमारा स्लिट का निशान है, ये हमारा सेंटर में है और ये हमारा अभी जो हमने निशान लगाया, तो ये देखिए ये हमारा सेंटर है, इसके बगल में हमने ये दोनों निशान लगा दिए हैं और ये हमारा फिटिंग का निशान है। फिटिंग के निशान हमें सिंपली लगाने हैं। चेस्ट का हमने ऊपर लगाया था, बाद में हम कमर का लगा के इसे निशान लगा देंगे। तो ये मैंने इस तरह से कलियां जोड़ ली है। हमारी बैक साइड की कलियां हैं जो कि मैंने चारों कलियां जोड़ ली है। आपस में सिल करके हम इसे तैयार कर लेंगे। और ये जो फ्रंट साइड की कलियां हैं वो मैंने तीन जोड़ी है और एक मैंने इसमें अभी नहीं जोड़ी है, क्योंकि एक में हमें इसमें स्लिट डालना है, साइड स्लिट हम इसमें डालेंगे ये इस तरह से, इसलिए मैंने केवल तीन ही कलियां अभी जोड़ी है। मैं आपको दिखाती हूँ ऐसा मैंने क्यों किया है। और यहाँ पर हम इसमें स्लिट डालेंगे, इसलिए मैंने केवल तीन ही कली जोड़ी है, एक अभी नहीं जोड़ी है। अगर आप बीच में कली अगर आप बीच में स्लिट डालना चाहते हो तो वो भी बिल्कुल इसी तरह से आप डालें। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगी आपको किस तरह से इसमें सिलाई करनी है। स्लिट आपकी इच्छा है, आप अपनी मर्ज़ी कितना भी इसे ज़्यादा लॉन्ग करना चाहते हो तो रख सकते हो, कम करना चाहते हो तो आपकी इच्छा है। जैसे हमें इतना सिलेंगे तो नीचे से हम पूरा स्लिट डाल देंगे। तो हमें इस तरह से कपड़ा पकड़ना है और इसमें हम सिलाई कर देंगे। यहाँ पर मैं केवल डेढ़ इंच पर ही ये सिलाई करूँगी। आपकी इच्छा है आप इसे बढ़ा भी सकते हो और कम भी कर सकते हो, जितनी आपको स्लिट चाहिए उसके अकॉर्डिंग। तो ये मैंने यहाँ पर डेढ़ इंच पर ये निशान लगाया है। ये जो चौड़ाई है ये हमारी, आप कितनी भी अपने हिसाब से बढ़ा सकते हो। ये जो हमने इतना सिलाई किया है, अब इसके बाद हमें क्या करना है, ये देखिए इसे इस तरह से हमें फोल्ड करना है। ये ऐसे हम फोल्ड कर देंगे और इसमें सिलाई लगा देंगे। तो इसे हम नीचे से फोल्ड करना शुरू करेंगे। नीचे की साइड से मैं इस तरह से यहाँ से सिलाई लगाना शुरू करूँगी और फिर हम इसे ऊपर की साइड से फिर सिलाई लगाएंगे। तो ये हाफ इंच हमने छोड़ा था, इस तरह से हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया था। वन इंच हमने हमेशा हर कली में एक्स्ट्रा लिया है ताकि हाफ हाफ इंच हमारा दोनों साइड से सिलाई में जाएगा। तो ये जो हमारा हाफ इंच है इसे हम इस तरह से टू फोल्ड कर देंगे और यहाँ पर हम इसमें सिलाई लगाएंगे। ऐसे हमें इसमें सिलाई लगानी है और इसे हमें सीधा सिलाई लगाते रहना है इस तरह से फोल्ड करके।
अब इसी तरह से यहाँ तक मैंने सिलाई लगा दी है इसमें। अब ये हमारा ऊपर की साइड आ गया जहाँ पे हमने स्लिट डाली है, जहाँ तक हमने सिलाई लगाई है। अब यहाँ तक भी आपको इसी तरह से कपड़ा फोल्ड करके सिलाई कर देनी है ऊपर तक।
यहाँ तक जहाँ से हमने सिलाई लगानी शुरू की थी केवल उतने तक ही। और इसके बाद इसे इस तरह से हमें ऐसे कपड़ा उल्टा करके तब यहाँ पे सिलाई लगानी है यहाँ तक। और इसके बाद फिर इसे हम कपड़े को इस तरह से करके अब नीचे तक हम इसमें सीधी सिलाई लगा देंगे। जैसे हम अपने सूट में जो हमारे साइड में हम सिलाई लगाते हैं, चाक होते हैं हमारे, बिल्कुल चाक की तरह ही हमें इसमें सिलाई लगानी है। इसे हम नीचे तक सिलाई लगा देंगे पूरी। ये देखिए, ये कुछ इस तरह से जैसे हम चाक में लगाते हैं इस तरह से हमारा ये स्लिट तैयार हो जाएगा। ये नीचे तक हमें सिलाई लगा देनी है इसी तरह से, ऐसे फोल्ड करके पूरा नीचे तक हम इसमें सीधी सीधी सिलाई लगा देंगे और इसे तैयार कर लेंगे। ये मैं सीधी नीचे तक लगा दूंगी। तो ये देखिए मैंने सिलाई इसमें लगा ली है और ये कुछ इस तरह से हमारा स्लिट बन करके बिल्कुल रेडी है। और ये आप बीच में भी डाल सकते हो या साइड में भी डाल सकते हो, जहां आपको ठीक लगे वहां पर आप ये डाल सकते हो। दोनों साइड में से किसी भी साइड में अगर आप डालना चाहो स्लिट तो वहां पर भी डाल सकते हो, या फिर आप सेंटर में डालना चाहो कहीं भी आप ये स्लिट डाल सकते हो। और तरीका बिल्कुल यही रहेगा स्लिट डालने का। तो ये हमने इस तरह से हमारा फ्रंट जो हमारी साइड है वो हमने तैयार कर ली है। अब इसे हम ऊपर के पार्ट में जोड़ देंगे जो हमारा टॉप पार्ट है। तो ये इस तरह से हमने टॉप पार्ट रखा है और ये हम अपने कपड़े को इस तरह से इसमें सिलाई कर देंगे। तो ये हम देखेंगे, मैं आपको निशान लगा करके दिखाती हूँ। ये देखिए, ये इस तरह से जहाँ पर ये हमने कलियाँ जोड़ी है ये हमारा सेंटर में आ जाएगा और ये जो दूसरा है ये हमारा जहाँ पे हमने निशान लगाया वहाँ पर ये इस तरह से जुड़ जाएगा और दूसरी साइड भी इसी तरह से जुड़ जाएगा। ये इस तरह से आ जाएगा और इसमें हम सिलाई लगा देंगे। यहाँ से ये हमारे फिटिंग की सिलाई हो जाएगी, जो हमने फिटिंग के निशान लगाए यहाँ पर हम ये फिटिंग की सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से ये हमें पूरा सिलाई कर देनी है यहाँ पर। तो ये बहुत ही इजी तरीका है, इसमें कोई भी मुश्किल का काम नहीं है। आप बहुत ही आसानी से इसी तरह से इसमें सिलाई करके इसे तैयार कर सकते हो। तो यहाँ से आपको इसी तरह से सिलाई लगा देनी, सेंटर्स का आपको ध्यान रखना है इसमें। और यहाँ पर ये जो निशान है यहीं पर आपका ये स्लिट आना चाहिए। तो ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट आपका इस तरह से आएगा। अब इसमें हम इसमें सिलाई लगा देंगे। अब इसी तरह से रख के आपको इसमें सिलाई लगा देनी है। आपको ध्यान रखना है सेंटर से आपका सेंटर मिलना चाहिए, हल्का सा भी इधर उधर ना हो। ये इसी तरह से आपको इसमें सिलाई कर देनी है।
यहाँ से भी हम इसमें इस तरह से पकड़ करके इसे सीधी सिलाई लगा देंगे और ये हमारा टॉप पार्ट इसमें हमारे बॉटम पार्ट के साथ जुड़ गया है। हमने सिलाई इसमें कर ली है, ये आप देख सकते हैं इस तरह से। और ये हमारा स्लिट आएगा, ये साइड में हमारा साइड स्लिट इस तरह से आ गया है। और इसी तरह से हम दूसरे पार्ट में भी सिलाई कर लेंगे। जो हमारा दूसरा पार्ट है ये हमने टॉप पार्ट के साथ इसे जोड़ दिया है। अभी जो दूसरा पार्ट है ये हमने, क्योंकि इसमें अलग से हमें स्लिट नहीं डालना है, ये मैंने चारों कलियां जोड़ी हुई है और इसका भी हमें सेंटर से सेंटर मिला करके ये सिलाई लगा देनी है और इसे जोड़ लेना है। तो ये मैंने इस तरह से दोनों पल्लों को आपस में जोड़ लिया है, फ्रंट साइड में भी और ये मैंने बैक साइड में भी इस तरह से सिलाई करके दोनों पल्लों को जोड़ लिया है। अब ये यहाँ पर हम जो हमारे ये फिटिंग के निशान थे इसके ऊपर अब हमें सिलाई लगानी है। यहाँ तक हम लगाएंगे। इसके बाद साइड में इस तरह से हम शेप दे के इसमें निशान लगा देंगे और इस पर सिलाई लगा देंगे। थोड़ा सा कर्व दे के हमें ये निशान लगाना है और यहाँ से हमें हाफ हाफ इंच पर पूरे में नीचे तक सिलाई लगा देनी है। और अब यहाँ पर ये देखिए, मैं आपको baju lagane का tarika बताती हूँ। इस तरह से अगर आप baju लगाओगे तो आपका कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी baju लगाने में, कभी भी baju आपकी कमियाँ ज़्यादा नहीं रहेगी, बिल्कुल परफेक्ट आपकी baju आ जाएगी। तो आपको क्या करना है, ये जो हमारा सेंटर था यहाँ पर इस तरह से आपको ऐसे पकड़ना है और इसे हल्का सा आपको खिंचाव दे करके ये आपको यहाँ पर हल्का सा खिंचाव देना है, बहुत ज़्यादा खिंचाव नहीं देना है। और यहाँ तक आपको निशान लगा लेना है इस निशान के पास, जहाँ तक हमने निशान लगा रखा है फिटिंग का, वहाँ के उसके बराबर आपको ये निशान लगा देना है। तो ये हमने निशान इस तरह से लगा दिया है और इसे अब हम ये जो हमारा निशान है इसे हम नीचे तक मिला देंगे, जो हमारा गोलाई का फिटिंग का निशान था। Baju cutting मैंने इसमें नहीं बताई है क्योंकि मैंने उसकी अलग से वीडियो अपलोड की है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से देख लेना। तो बिल्कुल इसी तरह से आपको इसमें सीधा निशान लगा देना है। ये लगाने का तरीका मैं इसमें आपको बताऊंगी। अब नीचे की साइड से जो हमने एक इंच यहाँ पे एक्स्ट्रा लिया है आगे की साइड से, उसे हम फोल्ड कर देंगे और बाद में ये सीधी सिलाई लगा देंगे। तो बाजू हम इस तरह से मैंने ये सिलाई करके तैयार कर ली है। ये देखिए, अब इसे मैं इसे सीधा कर लूँगी।
सामने से जो एक इंच एक्स्ट्रा ले रखा था वो मैंने फोल्ड कर दिया है यहाँ पर, और सामने ये जो सीधी सिलाई है वो मैंने लगा दी है। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, सीधा हमने अपनी बाजू को कर लिया है और ये हमारा टॉप पार्ट अभी हमने उल्टा रखा हुआ है और इसके अंदर की साइड को डाल करके आपको इस तरह से बाजू को ऐसे यहाँ पर लगाना है, कुछ इस तरह से। और ये जो हमारा जॉइंट है उसे आपको जॉइंट के साथ मिला देना है। जॉइंट से हमें जॉइंट मिलाना है और कपड़ा आपको इस तरह से फोल्ड करना है। अब अंदर की साइड वाला भी हमें ऐसे फोल्ड करना है जो हमारे बाजू का कपड़ा है, इस तरह से। और यहाँ से हमें इसमें सिलाई लगानी शुरू करनी है और चारों तरफ हम इसमें सिलाई लगा देंगे। यहाँ से हमें इसमें सिलाई लगानी शुरू करनी है और चारों तरफ हम सिलाई लगा देंगे इसके गोलाई में। इस तरह से अगर आप बनाओगे तो आपकी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी बाजू से रिलेटेड। और इसकी जो cutting है वो मैंने अलग से वीडियो बनाई हुई है और उसमें आप अच्छे से देख सकते हो और समझ सकते हो। अलग से मैंने baju lagane के दो तरीके भी आपको बताए हैं, अगर आप वो देखना चाहते हो तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। इस तरह से हम चारों तरफ इसमें गोलाई में सिलाई लगा देंगे और इसमें आपको खिंचाव नहीं देना है, बिल्कुल सिंपल आपको कपड़े को पकड़ करके चारों तरफ इसमें सिलाई करते रहना है सीधी सीधी। तो ये देखिए ये हमारी बाजू इसमें लग गई है और इस तरह से मैं आपको सीधी साइड से दिखाती हूँ। ये देखिए हमारा जॉइंट से जॉइंट मिला है और कहीं भी हमारी प्रॉब्लम नहीं आई है बाजू लगाते हुए। और इस तरह से बिल्कुल परफेक्ट आपकी बाजू लग जाएगी। इसी तरह से आपको दूसरी बाजू भी जोड़ लेनी है। ये मैंने हमारी बाजू कुछ इस तरह से दिखाई देगी। ये देखिए इस तरह से बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये हमारी बाजू लग गई है। और इसी तरह से हम दूसरी बाजू भी तैयार कर लेंगे। ये देखिए मैंने दूसरी बाजू भी इसमें लगा ली है और ये दोनों बाजू मैंने इसमें लगा दी है। नीचे से भी हमारा ये जुड़ गया है। अब जो नीचे की साइड से ये देखिए हमारी यहाँ से स्लिट है और ये इस तरह से हमारी कुर्ती बन करके तैयार हो जाएगी। और जो नीचे का कपड़ा है जो हमने एक्स्ट्रा नीचे का छोड़ा था वन इंच फोल्ड करने के लिए, उसे भी हम नीचे से फोल्ड कर देंगे। मैंने फोल्ड कर लिया है, चारों तरफ आपको गोलाई में सिल देना है। और ये स्लिट है, यहाँ से मैंने कपड़ा इस तरह से फोल्ड करके इसमें चारों तरफ गोलाई में सिलाई लगा ली है। आपको भी इसी तरह से सिलाई लगा देनी है और ये हमारी कुर्ती बिल्कुल बन करके रेडी हो जाएगी। बहुत ही सिंपल तरीका है और बहुत ही आसानी से आप कुर्ती बना सकते हो। तो कुछ इस तरह से हमारी कुर्ती बन करके दिखेगी। ये आप देख सकते हैं हमारी कुर्ती बहुत ही खूबसूरत बनी है।
और ये इस तरह से हमारा साइड में स्लिट है, आप बीच में भी इसमें सेंटर में भी स्लिट डाल सकते हो या दूसरी साइड भी इसमें स्लिट डाल सकते हो, जैसा भी आपको ठीक लगे आप उस तरह से इसमें स्लिट डाल सकते हो। तो इस तरह से हमारी कुर्ती बन करके बिल्कुल रेडी है। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक आप ज़रूर कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों में, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। देखने के लिए धन्यवाद।